Welcome friends in healths rainbow. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे तेज़ पत्ता, जिसको तेज़पात या तेज़पात के नाम से भी जानते हैं। इंग्लिश में इसको bay leaf बोलते हैं। तेज़ पत्ता लगभग दुनिया भर में पाया जाता है। इसका पेड़ और पौधा दोनों आते हैं। आप चाहें तो पौधा भी घर में लगा सकते हैं। यदि हम बात करें तेज़ पत्ता में क्या होता है, इसमें क्या-क्या अच्छी चीज़ें होती हैं, तो तेज़ पत्ता के अंदर vitamin A, C, iron, potassium, calcium और मैग्नीशियम होता है, जिसके बारे में आगे बात करेंगे। उसके अलावा इसके अंदर बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं तथा सूजन विरोधी प्रॉपर्टी होती हैं, जो हमारे शरीर की सूजन को कम करती हैं। यदि हम बात करें तेज़ पत्ता किन बीमारियों में खाएं, तेज़ पत्ता खाने के क्या फ़ायदे होते हैं, तो ज़्यादातर लोगों को पता है कि तेज़ पत्ता खाने से क्या होता है, हाजमा दुरुस्त होता है, खाना जल्दी हजम होता है। उसका सबसे अच्छा एक और फ़ायदा यह है कि तेज़ पत्ते में क्या होता है, ऐसे केमिकल्स होते हैं जिसकी वजह से आपको स्ट्रेस और चिंता वगैरह जो होती है वो दूर होती है, जिससे क्या होता है आपको अच्छी नींद आती है। उसके अलावा तेज़ पत्ता हमारे शरीर से जितने हार्मफुल जो वेस्टेज होते हैं उनको शरीर से बाहर निकालता है तथा हमारी किडनी होती है, गुर्दे हैं, उनको दुरुस्त रखता है, जिससे हमें ज़्यादा बीमारियां नहीं होती हैं। उसके अलावा हमारे फेफड़ों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है, हमारे फेफड़ों को मजबूत करता है, जिससे क्या होता है कि हमें बार-बार सर्दी, ज़ुकाम, खांसी, बुखार वगैरह नहीं होता है। और इसकी वजह से क्या होता है, हमारे फेफड़े मजबूत होते हैं, जिससे क्या होता है अस्थमा जैसी बीमारी से भी हम बचते हैं। उसके अलावा हमारे त्वचा और बालों के लिए भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, इससे बाल मजबूत होते हैं। साथ साथ में स्किन से रिलेटेड जो इन्फेक्शंस वगैरह होते हैं, साथ साथ में जो मसूड़ों में सूजन वगैरह होती है उसको भी रोकता है, क्योंकि इसके अंदर एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, सूजन विरोधी। सूजन विरोधी प्रॉपर्टी होने के साथ साथ ये क्या होता है, अर्थराइटिस तथा शरीर में अन्य सूजन को कम करता है। उसके अलावा शरीर में कहीं दर्द वगैरह होता है उसको भी ये काफ़ी हद तक ठीक करता है। साथ साथ में जिन लोगों के शरीर में सूजन वगैरह आ जाती है, सूजन को भी कम करता है, जिससे क्या होता है उनका मोटापा वगैरह भी कम होता है। उसके अलावा इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो डायबिटीज़ में के मरीज़ों में उनका शुगर लेवल कम करते हैं। उसके अलावा हार्ट को भी हमारे मजबूत रखते हैं तथा कैंसर जैसी बीमारियों से भी हमें बचाते हैं। अब यदि हम बात करें एक दिन में कितने तेज़पत्ता या तेज़पात खा सकते हैं, तो इसकी जो डोज होती है एक से तीन ग्राम पर डे, मतलब अगर आप देखें दो से तीन लीफ ही मैक्सिमम आप पत्ते खा सकते हैं। यदि बात करें तेज़पत्ता खाने से क्या होता है, तेज़पत्ता खाने से क्या होता है, तो इससे क्या होगा, यदि आप ज़्यादा खा लेंगे तो आपको क्या होगा, उबासी और नींद वगैरह भी आएगी। तो हम बात करें तेज़पत्ता कैसे खाएं, तो आपको साबुत तेज़पत्ता नहीं, ऐसे नहीं खाना है। उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, तेज़पत्ता को आप बिरयानी या जो भी अपने घर में खाना वगैरह है उसमें इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं और उसके बाद इसको निकाल कर फे-, फेंक दें, मतलब इसको खाएं नहीं, इसको चबाएं नहीं। साथ साथ में इसका जो है आप चाय पी सकते हैं, चाय जब आपकी बन जाए तो उसमें इसको निकाल दें। आ, उसके अलावा इसका तेज़ पत्ता का जो ऑयल आता है वो भी आप बालों में लगा सकते हैं, स्किन में लगा सकते हैं, जो खुजली वगैरह होती है उससे भी काफ़ी हद तक ठीक होगा, मसूड़ों वगैरह में भी फ़ायदेमंद होगा।
उसके अलावा इसका चूर्ण वगैरह आता है जो सर्दी ज़ुकाम खांसी में एक से तीन ग्राम पर डे आप ले सकते हैं। इससे क्या होगा, आपके जो पेट मजबूत होगा, साथ साथ में गुर्दे और जो सांस वगैरह की बीमारी है उससे भी ठीक होगी। आ, उसके अलावा आप चाहें तो इसका तेज़पात का जो हरा पत्ता वगैरह होता है या जो सूखा पत्ता है उसको रात को भिगो के रख सकते हैं, सुबह उसका पानी वगैरह भी पी सकते हैं। ज़्यादा इस्तेमाल ना करें, इसमें सिर्फ एक पत्ते का ही इस्तेमाल करें। आ, यदि हम बात करें तेज़पत्ता किस समय खाने से ज़्यादा फ़ायदा होता है, तो तेज़पत्ता यदि आप रात को समय खाते हैं, मतलब रात को इसका पानी वगैरह या चाय वगैरह पीते हैं तो आपको नींद अच्छी आती है, आ, क्योंकि और साथ साथ में चिंता वगैरह भी दूर करता है। तो जब भी आपको नींद वगैरह नहीं आ रही तो आप चाहें तो दो तीन तेज पत्ते की जो चाय होती है, चाय की पत्ती की जगह पे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और उसको पी सकते हैं और आपको नींद अच्छी आएगी, साथ में सूजन वगैरह दर्द वगैरह भी कम हो जाएगा। सो दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगा तो प्लीज़ शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। With this thank you very much for watching Healths Rainbow.